दोस्तों, आज हम बात करेंगे डीजी ऑटो चेंजओवर स्कीम के बारे में। यानी यहाँ पे आप दो ब्रेकर देख रहे हैं, एक है इनकमर ब्रेकर, दूसरा वाला है डीजी इनकमर ब्रेकर। दो ब्रेकर यहाँ पे हैं। मान लीजिए इनकमिंग ब्रेकर क्लोज है, लेकिन उस समय क्या हुआ, इनकमर ब्रेकर का सप्लाई चला गया। जो इनकमिंग सप्लाई आ रहा था 415 वोल्ट, वो सप्लाई चला गया। तो उस समय क्या होता है दोस्तों, डीजी वाला जो ब्रेकर रहता है, डीजी इनकमर ब्रेकर, वो ब्रेकर क्लोज हो जाना चाहिए। यानी ये ब्रेकर में सप्लाई चला गया, ये ब्रेकर ट्रिप हो जाना चाहिए और साथ ही साथ डीजी इनकमर ब्रेकर क्लोज हो जाना चाहिए। जैसे ही आप लोग डीजी को ऑन किए, उसका सप्लाई डीजी इनकमर में आएगा और फिर ये ब्रेकर ऑटोमेटिक क्लोज हो जाना चाहिए। लेकिन कभी-कभी क्या होता है दोस्तों, ये क्लोज नहीं होता है, डीजी इनकमर ब्रेकर क्लोज नहीं होता है। तो उस समय आप लोग ज़्यादा परेशान होते हैं, आपके ऊपर प्रेशर आ जाता है कि क्यों डीजी इनकमर ब्रेकर क्लोज नहीं हो रहा है। तो आज का वीडियो आपके लिए इसलिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों। अगर आपका एरिया में आप जहाँ पे काम कर रहे हैं वहाँ पे ये स्कीम अवेलेबल है, डीजी ऑटो चेंजओवर स्कीम, तो आज का वीडियो आपको कंप्लीट देखना चाहिए। क्या-क्या प्रॉब्लम्स आता है और कैसे आप प्रॉब्लम को ट्रबल शूट करेंगे, उसका प्रोसीजर भी मैं आपको समझाऊंगा। तो इसीलिए वीडियो को आपको लास्ट तक देखना है। लेकिन दोस्तों, अगर आपने हमारा चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो, तो चैनल को जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, ताकि मैं आगे जितना सारा वीडियो लाऊं वो सारे वीडियो आप तक डायरेक्ट पहुंच जाए दोस्तों। क्योंकि सिर्फ इसी चैनल के ऊपर आपको Industrial Electrical का हर एक टॉपिक के बारे में practical video, troubleshooting video मिल जाता है। चाहे मोटर हो, breaker, transformer, PLC, ESP, VFD, hoist, crane, ये सारे के ऊपर आपको troubleshooting video, practical video मिल जाता है। आप मेरा प्लेलिस्ट को चेक कर सकते हैं। प्लेलिस्ट में आपको अलग-अलग टॉपिक के ऊपर सेपरेट सेपरेट प्लेलिस्ट मिल जाएगा। और अगर आपको troubleshooting में कुछ भी डाउट आ रहा है तो आप मुझे डायरेक्ट मैसेज भी कर सकते हैं, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके लिख सकते हैं, मैं जरूर आपको रिप्लाई दूंगा दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले आपको क्या समझना है दोस्तों, किसी भी सिस्टम को अगर आपको समझना है तो सबसे पहले देखिए क्या-क्या इक्विपमेंट यूज किया गया है। जैसा कि यहाँ पे ब्रेकर है, ये टीएनसी स्विच है और ऊपर में आमीटर देख रहे हैं, आमीटर का नीचे आप देख रहे हैं आमीटर सिलेक्टर स्विच, और ब्रेकर का नीचे वाला पैनल में जिसको हम ऑक्सिलरी पैनल बोलते हैं, यहाँ पे भी आपको बहुत सारा रिले दिखाई दे रहा है। तो इतना सारा रिले क्यों लगाया है और हर एक रिले का काम क्या है, ये अगर आप समझ लेंगे तो जब भी आप ब्रेकर का ड्राइंग को स्टडी करेंगे तो ब्रेकर का ड्राइंग आपको काफी आसानी से समझ आएगा। क्योंकि दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है, जितना सारा कंपोनेंट है हर एक कंपोनेंट का एक नंबर होता है दोस्तों। जैसे आप देखे होंगे कॉन्टैक्टर का K one, K two, K three, मान लीजिए पांच कॉन्टैक्टर है तो इसी तरह का नंबरिंग किया गया होगा। सेम यहाँ पे आप देख रहे हैं बहुत सारा रिले है, तो जितना सारा इक्विपमेंट ज़्यादा रहेगा उसका नंबर भी उसके हिसाब से ज़्यादा रहेगा दोस्तों। लेकिन जब आप ड्राइंग को स्टडी करेंगे तो वहाँ पे वो नंबर लिखा हो, लेकिन आप समझ नहीं पा रहे होंगे कि ये वाला नंबर रिले के लिए है या सिलेक्टर स्विच के लिए है या कॉन्टैक्टर के लिए है। इसलिए दोस्तों मेरा हमेशा कहना है कि अगर आप इक्विपमेंट को स्टडी कर रहे हैं तो सबसे ज़्यादा फिजिकली उसको स्टडी करें, हर एक कंपोनेंट का नंबर को नोट कर दें। ये वीडियो के अंदर मैं आपको दिखा दूंगा दोस्तों कैसे आपको हर एक कंपोनेंट को नोट करना है, क्या लिखना है और नंबर का नाम लिखना है। ये अगर सारे आप नोट कर देंगे तो जब आप ड्राइंग को स्टडी करेंगे, क्योंकि दोस्तों इसका जो ड्राइंग रहेगा दोस्तों आठ से दस पेज का ड्राइंग रहता है, एट टू टेन पेज का इसका ड्राइंग रहता है। तो दोस्तों ड्राइंग जितना बड़ा रहेगा, एट टू टेन पेजेस का ड्राइंग रहेगा, तो उसका क्या होता है दोस्तों, एट पेज में कुछ लिखा गया होगा, उसका लिंक आपको दो नंबर पेज में मिलेगा। इंस्ट्रक्शन दिया गया होगा कि दो नंबर पेज को देखिए, दो नंबर पेज में आप देख रहे होंगे वहां पे इंस्ट्रक्शन होगा कि दस नंबर पेज को जाइए, वहां पे आपको पता चलेगा। तो आपको ड्राइंग ढूंढते ढूंढते पेज को ऊपर नीचे करते करते आपको काफी मुश्किल हो जाएगा दोस्तों। इसीलिए अगर आप सबसे पहले एक पेज में नोट कर देंगे कि कितना इक्विपमेंट है, ये इक्विपमेंट का नंबर ये है, ब्रेकर का नंबर क्यू वन है, DG Breaker का नंबर क्यू फोर है और फ्यूज का नंबर ये है, टाइमर का नंबर ये है, ये सारे आप नोट कर देंगे तो आपको ड्राइंग को समझने में काफी आसानी हो जाएगा दोस्तों। तो सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना है, सारे इक्विपमेंट को देखना है, कौन सा इक्विपमेंट क्यों यूज हुआ है, ये थोड़ा आपको माइंड में लेना है दोस्तों। अगर नहीं समझ पा रहे होंगे तो उसके बाद आप ड्राइंग को स्टडी कीजिए कि ये इक्विपमेंट ड्राइंग में कहाँ यूज हुआ है, उसको भी आप देखिए। एक बार ड्राइंग को आप दो तीन घंटा स्टडी कर देंगे। सबसे पहले तो आपको फिजिकली स्टडी करना है, सारे इक्विपमेंट को समझना है। इंडिकेशन लैंप भी आप देखिए क्या क्या इंडिकेशन लैंप लगा हुआ है वो भी आप देख लीजिए, पुश बटन क्या लगा हुआ है वो समझ लीजिए, क्योंकि ड्राइंग को आप देख रहे होंगे लेकिन आप फिजिकली नहीं देखे होंगे तो आपको मुश्किल आ जाएगा। जब आप troubleshooting करेंगे तो उस समय आपको काफी मुश्किल आएगा, क्योंकि दोस्तों पहले से अगर आप तीन चार घंटा ड्राइंग को स्टडी करने में देंगे तो जब भी आप troubleshooting करेंगे तो वो तीन चार घंटा आपको सेविंग हो जाएगा। उस समय आप लोग क्विकली troubleshooting कर सकते हैं। मैं पूरा आपको डिटेल में समझाने वाला हूं दोस्तों कैसे अगर मान लीजिए डीजी क्लोजिंग नहीं हो रहा है, क्लोज हो जाना चाहिए, क्लोज नहीं हो रहा है, तो क्या-क्या कॉजेस हो सकता है। मैं पूरा आपको डिटेल में समझाऊंगा दोस्तों। मैं इतना सारा बातें आपको क्यों समझा रहा हूं दोस्तों, क्योंकि ये जो ड्राइंग है दोस्तों, हमारा एरिया में दूसरा टाइप का होगा, आप जहाँ पे काम कर रहे हैं वहाँ पे दूसरा टाइप का ड्राइंग होगा। यहाँ पे एल एन टी मेक का ये पैनल है, आप जहाँ पे काम कर रहे हो वहाँ पे हो सकता है ए बी बी का या सीमेंस का या अल्स्टॉम का पैनल होगा। इसलिए दोस्तों आपको सबसे पहले थ्योरी को समझना है, प्रैक्टिकल में जाने से पहले आपको थ्योरी को समझना है। यहाँ पे मैं थ्योरी यानी आपको पूरा बुक पढ़ने को नहीं कह रहा हूँ। थ्योरी मतलब क्या क्या इक्विपमेंट लगा है, इक्विपमेंट का काम क्या है। जैसा कि यहाँ पे आप देख रहे हैं दोस्तों, यहाँ पे ऑक्सिलरी पैनल चार है और हर एक पैनल के ऊपर आपको रिले दिखाई दे रहा है। कुछ अंडर वोल्टेज रिले लिखा गया है, कुछ मास्टर ट्रिपिंग रिले लिखा गया है। और पैनल के अंदर भी देखिए दोस्तों, पैनल के अंदर में भी टाइमर है, फ्यूज है, ऑक्सिलरी कॉन्टैक्टर है और उसका देखिए दोस्तों ऊपर में नंबर लिखा गया है। देखिए दोस्तों, ये जो आइडेंटिफिकेशन टैग लगाया जाता है दोस्तों, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मान लीजिए आप ड्राइंग तो स्टडी कर लिए, आसानी से आप ड्राइंग स्टडी कर सकते हैं। एक ड्राइंग जो स्टडी कर सकता है वो हर ड्राइंग को स्टडी कर सकता है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। ड्राइंग स्टडी कर लिए, लेकिन मान लीजिए वहां पे लिखा गया है डी टू, आपको पता चल गया कि डी टू को आपको चेकिंग करना है, लेकिन डी टू वाला क्या है, डी टू वाला कॉन्टैक्टर कौन सा वाला है, डी टू वाला अगर टाइमर है तो कौन सा वाला टाइमर है, ये आपको कैसे पता चलेगा? ये आपको जो टैगिंग से पता चलेगा, उसके ऊपर जो आइडेंटिफिकेशन मार्क होगा उसी से आपको पता चलेगा। इसलिए ये भी आपको देखना है कि मान लीजिए एक रिले है, रिले के ऊपर कुछ भी नंबर लिखा नहीं है, कुछ भी टैगिंग नहीं है, तो ये भी आपको पहले से अगर पता होगा तो आप लोग उसको आइडेंटिफिकेशन करके उसका टैगिंग को लगा सकते हैं। इसीलिए दोस्तों मैं हमेशा बोलता हूँ कि आप फिजिकल चेक कीजिए, फिजिकल देखिए कि उसका सही नंबर वहाँ पे लिखा हुआ है कि नहीं। अगर वो टैगिंग नहीं लिखा है तो आपको टैगिंग कर देना चाहिए। प्रॉपर फेरूल भी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, फेरूलिंग भी सही तरीके से होना चाहिए, क्योंकि फेरूल को देख के भी आप लोग पता कर सकते हैं। सिर्फ ड्राइंग स्टडी करने से कुछ नहीं होगा, ड्राइंग के हिसाब से आपको उसी इक्विपमेंट के पास पहुंचना है, उसको आपको उसी इक्विपमेंट को आप आइडेंटिफाई कर पा रहे हैं कि नहीं, ये इंपॉर्टेंट है दोस्तों।
तो चलिए दोस्तों समझते हैं DG Breaker का क्लोजिंग कंडीशन के बारे में, यानी कौन सा कंडीशन में आपका DG Breaker क्लोज होगा। आप देखे होंगे आपका ट्रांसफार्मर का सप्लाई जब चला जाता है तो आप क्या करते हैं, आप डीजी को ऑन करते हैं, यानी जनरेटर को ऑन करते हैं। जनरेटर ऑन होने के बाद आप देखेंगे ऑटोमेटिक आपका जो डीजी वाला ब्रेकर ऑटोमेटिक क्लोज होता है।
यानी उस कंडीशन में आपका इनकमर ब्रेकर ट्रिप हो जाता है और डीजी का ब्रेकर क्लोज होता है। तो DG Breaker क्लोज होने का कंडीशन क्या है? अगर आपका DG Breaker क्लोज नहीं हो रहा है तो आप क्या क्या चेकिंग करेंगे? तो सबसे पहले लॉजिक को समझ लीजिए, आपको क्या कंडीशन चाहिए ब्रेकर क्लोज होने के लिए, यानी DG Breaker क्लोज होने के लिए। सबसे पहले तो दोस्तों वहाँ पे एक सिलेक्टर स्विच रहता है, जो सिलेक्टर स्विच ऑटो मोड में रहना चाहिए। उसी सिलेक्टर स्विच का दो पोजीशन होगा, एक ऑटो, दूसरा वाला है मैनुअल। तो सिलेक्टर स्विच ऑटो मोड में रहना चाहिए, ये नंबर वन कंडीशन है। सेकेंड कंडीशन है इनकमर ब्रेकर में कुछ भी सप्लाई नहीं रहना चाहिए, यानी ट्रांसफार्मर का जो सप्लाई आता है इनकमर ब्रेकर में, उसका इनकमिंग साइड में वहाँ पे कुछ भी सप्लाई नहीं रहना चाहिए। अंडर वोल्टेज मतलब वहाँ पे कुछ भी वोल्टेज नहीं रहना चाहिए। प्राइमरी साइड में ब्रेकर का इनकमिंग साइड में कुछ भी सप्लाई नहीं रहना चाहिए। नंबर थ्री कंडीशन है दोस्तों, बस बार में कुछ भी सप्लाई नहीं रहना चाहिए। जो पैनल का बस बार है, बस बार बिल्कुल डेड रहना चाहिए, कहीं दूसरे सोर्सेज से वहाँ पे सप्लाई नहीं होना चाहिए। नंबर वन कंडीशन है सिलेक्टर स्विच आपका ऑटो मोड में रहना चाहिए। नंबर टू कंडीशन है आपका जो इनकमर ब्रेकर उसका प्राइमरी साइड में कुछ भी सप्लाई नहीं रहना चाहिए। थर्ड कंडीशन है बस बार में कुछ भी सप्लाई नहीं रहना चाहिए। और नंबर फोर है आपका जो इनकमर ब्रेकर है दोस्तों, इनकमर ब्रेकर का प्राइमरी साइड में तो सप्लाई नहीं रहेगा और साथ ही साथ इनकमर वाला ब्रेकर वो भी ऑफ पोजीशन में रहना चाहिए, क्लोज कंडीशन में नहीं रहना चाहिए, बिल्कुल ऑफ कंडीशन में रहना चाहिए। नंबर फाइव है दोस्तों, इनकमर वाला ब्रेकर कोई फॉल्ट में ट्रिप नहीं होना चाहिए। मान लीजिए इनकमर ब्रेकर क्लोज कंडीशन में था, पैनल में कुछ फॉल्ट आ गया, फॉल्ट की वजह से ब्रेकर ट्रिप हो गया, तो वो कंडीशन में नहीं होना चाहिए, ब्रेकर में कुछ भी फॉल्ट नहीं रहना चाहिए। जितना सारा कंडीशन के बारे में मैं आपको समझा रहा हूं दोस्तों, अच्छा होगा आप उसे पेपर में नोट कर दे, अपना नोट में उसे लिख ले, तो आपको बाद में समझने में आसानी होगा। तो ब्रेक तो DG Breaker क्लोजिंग का कंडीशन क्या है? DG Breaker कब क्लोज होगा? जब आप ऑटो मोड में सेट किए होंगे। जो सिलेक्टर स्विच रहता है, सिलेक्टर स्विच को ऑटो मोड में सेट किए होंगे और आपका ट्रांसफार्मर का सप्लाई चला जाएगा। जैसे ही आपका ट्रांसफार्मर का सप्लाई चला जाएगा तो आपका इनकमर ब्रेकर अंडर वोल्टेज में आ जाएगा। अंडर वोल्टेज में आ जाने के बाद इनकमर ब्रेकर वहाँ पे ऑफ हो जाएगा, यानी ट्रिप हो जाएगा। और आपका उसी समय क्या होगा, बॉस में जो सप्लाई था, यानी आप ट्रांसफार्मर चार्ज किए, ब्रेकर को ऑन किए थे तो बॉस में सप्लाई था, तो जैसे ही आपका ट्रांसफार्मर ऑफ हुआ, इनकमर साइड वाला ब्रेकर ऑफ हो गया और आपका बॉस भी डेड हो गया। और ब्रेकर में कुछ भी फॉल्ट नहीं है, इनकमर ब्रेकर में कुछ भी फॉल्ट नहीं है। अगर फॉल्ट की वजह से ट्रिप हुआ होगा तो आपका डीजी क्लोज नहीं होगा, लेकिन कुछ भी फॉल्ट नहीं है, ओनली आपका अंडर वोल्टेज से आपका ब्रेकर ट्रिप हो रहा है। उसी कंडीशन में क्या होगा, आप लोग पहले डीजी को ऑन करेंगे, यानी जनरेटर को ऑन करेंगे। जनरेटर को जब आप ऑन करेंगे तो डीजी इनकमिंग ब्रेकर में सप्लाई आएगा, उसको बोलते हैं लाइन वोल्टेज। यहाँ पे मैं दो वोल्टेज की बात कर रहा हूँ, एक है लाइन वोल्टेज और एक है बॉस वोल्टेज। लाइन वोल्टेज यानी तो नंबर सिक्स है आपका डीजी इनकमिंग में सप्लाई रहना चाहिए। DG Breaker तभी क्लोज होगा जब उसका इनकमिंग में सप्लाई आएगा। अगर आप जनरेटर को चालू नहीं किए होंगे तो डीजी कभी भी ऑन नहीं होगा, ये एक कंडीशन रहता है। और फिर देखा जाता है कि डीजी में कुछ फॉल्ट है कि नहीं, डीजी वाला ब्रेकर में कुछ फॉल्ट है कि नहीं। अगर वो पहले से कुछ फॉल्ट की वजह से ट्रिप हुआ होगा तो भी वो कभी क्लोज नहीं होगा। तो सबसे पहले उसका रिले को थोड़ा चेक कर लें, कोई फ्लैग गिरा होगा तो उसको रिसेट कर लें, देखें कि कौन सा फॉल्ट में ट्रिप हुआ है। अगर पहले से वो रिले की वजह से ट्रिप कंडीशन में होगा तो फिर डीजी वाला ब्रेकर क्लोज नहीं होगा। तो नंबर सेवन पॉइंट था दोस्तों, DG Breaker में कुछ भी फॉल्ट नहीं होना चाहिए। नंबर एट कंडीशन है दोस्तों, डीजी का जो ब्रेकर है वो सर्विस पोजीशन में रहना चाहिए। अगर वो सर्विस पोजीशन में नहीं रहेगा तो भी ये क्लोज नहीं होगा। नंबर नाइन कंडीशन है दोस्तों, डीजी वाला ब्रेकर उसका स्प्रिंग चार्जिंग हो जाना चाहिए, कंप्लीट हो जाना चाहिए। अगर उसका स्प्रिंग चार्जिंग कंप्लीट नहीं हुआ होगा तो ब्रेकर कभी भी क्लोज नहीं होगा। तो मोटा मोटी ये नाइन रीजन रहते हैं DG Breaker क्लोज करने के लिए, ये सारे कंडीशन फुलफिल होना चाहिए। Number one, selector switch auto position में रहना चाहिए। नंबर टू, यानी ट्रांसफार्मर साइड से कुछ भी सप्लाई नहीं आ रहा होगा। नंबर थ्री, बस बार में कुछ भी सप्लाई नहीं होगा। Number four, incomer breaker off position में होगा। नंबर फाइव, इनकमर ब्रेकर में कुछ भी फॉल्ट नहीं होगा। और नंबर सिक्स, आपका सबसे पहले जनरेटर चालू होना चाहिए, जनरेटर ऑन होके उसका सप्लाई ब्रेकर का इनकमिंग में आना चाहिए, वहाँ पे लाइन वोल्टेज मिलना चाहिए। नंबर सेवन, डीजी वाला ब्रेकर में कुछ भी फॉल्ट नहीं होगा, यानी कुछ भी फॉल्ट की वजह से वो ट्रिप नहीं हुआ होगा। नंबर एट है, डीजी वाला ब्रेकर सर्विस पोजीशन में होगा। और नंबर नाइन, डीजी वाला ब्रेकर में स्प्रिंग चार्जिंग कंप्लीट हुआ होगा। तो ये सारे कंडीशन अगर फुलफिल होंगे तब भी DG Breaker क्लोज होगा। अगर DG Breaker क्लोज नहीं हो रहा है तो ये सारे पॉइंट्स को आपको चेकिंग करना है।
तो ये तो हो गया दोस्तों DG Breaker कैसे क्लोज होता है। चलिए अभी समझते हैं DG Breaker कैसे ट्रिप होता है, उसका ट्रिपिंग कंडीशन क्या है, क्या क्या फॉल्ट आएगा। अगर DG Breaker ट्रिप हो रहा है तो आपको क्या चेकिंग करना है। सबसे पहले तो दोस्तों उसका जो लॉकआउट रिले है, लॉकआउट रिले से ट्रिप होगा। नंबर टू कंडीशन है दोस्तों DG Breaker क्लोज कंडीशन में है, लेकिन उसी दौरान मान लीजिए आपका ट्रांसफार्मर भी चालू हो गया, तो ट्रांसफार्मर का सप्लाई कहाँ आएगा? ट्रांसफार्मर का सप्लाई जो इनकमर ब्रेकर है, इनकमर ब्रेकर का प्राइमरी साइड में आ जाएगा, इनकमिंग साइड में आ जाएगा। तो उसी कंडीशन में तुरंत ही ये DG Breaker को ट्रिप करवा देगा। और क्या कंडीशन हो सकता है, वहाँ पे टीएनसी स्विच रहता है, ट्रिप न्यूट्रल एंड क्लोज वाला स्विच, अगर वहाँ से कोई ट्रिप कर दिया होगा तो आपका DG Breaker ट्रिप हो जाएगा। वहाँ पे इमरजेंसी स्टॉप रहता है, इमरजेंसी स्टॉप को कोई दबा दिया होगा तो DG Breaker ट्रिप हो जाएगा। अगर मान लीजिए रिमोट से आपका क्लोजिंग एंड ट्रिपिंग का प्रोविजन है, रिमोट से कोई स्टॉप कमांड दे दिया होगा तो आपका DG Breaker ट्रिप हो जाएगा। मान लीजिए DG Breaker ऑन में है और जनरेटर ऑफ हो गया, तो उसी कंडीशन में क्या होगा, डीजी का इनकमिंग सप्लाई चला जाएगा, वहाँ पे डीजी का इनकमिंग सप्लाई चला जाएगा, तो अंडर वोल्टेज में भी ये ट्रिप हो जाएगा दोस्तों। तो ये सारे रीजन की वजह से DG Breaker ट्रिप होता है, यानी DG Breaker ऑफ होता है। तो अगर DG Breaker ऑफ हो रहा है तो आपको ये सारे पॉइंट्स चेक करना पड़ेगा। तो सिमिलरली दोस्तों इनकमर ब्रेकर क्लोजिंग का भी ये सेम कंडीशन रहता है, यानी DG Breaker Closing का जो कंडीशन रहता है, इनकमर ब्रेकर क्लोजिंग का भी लगभग सेम कंडीशन रहता है। तो इनकमर ब्रेकर कैसे क्लोज होता है? Number one, selector switch auto mode में रहना चाहिए, डीजी अंडर वोल्टेज में रहना चाहिए, यानी जनरेटर ऑफ कंडीशन में होगा, वहाँ पे कुछ भी सप्लाई नहीं होगा। नंबर थ्री, बस बार में कुछ भी सप्लाई नहीं होगा। Number four, DG breaker off condition में रहना चाहिए और DG Breaker में कुछ भी फॉल्ट नहीं होना चाहिए। नंबर सिक्स, इनकमर ब्रेकर में भी कुछ भी फॉल्ट नहीं होना चाहिए। नंबर सेवन, इनकमिंग ब्रेकर का सप्लाई आना चाहिए, सप्लाई हेल्दी रहना चाहिए, यानी ट्रांसफार्मर सप्लाई आना चाहिए। Number eight, incomer breaker service position में रहना चाहिए। और number nine, spring charging complete होना चाहिए। उसके बाद चलिए दोस्तों देखते हैं इनकमर ब्रेकर ट्रिपिंग का क्या कंडीशन है, कौन कौन सा कंडीशन में इनकमर ब्रेकर ट्रिप होगा। लॉकआउट रिले से ट्रिप होगा, अगर ट्रांसफार्मर चालू है आप उसी दौरान जनरेटर को भी ऑन कर दिए तो उसी कंडीशन में भी इनकमर ब्रेकर ट्रिप हो जाएगा। टीएनसी स्विच के थ्रू आप लोग ट्रिप करवा सकते हैं।
तो आपने देखा यहाँ पे ब्रेकर को क्लोज एंड ट्रिप करने का बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड लॉजिक यूज किया गया है, बहुत सारा कंडीशन इस्तेमाल किया गया है। तो दोस्तों सबसे पहले आपको क्या-क्या इक्विपमेंट यूज किया गया है, यानी दो ब्रेकर है, बॉस का भी कुछ इक्विपमेंट यूज किया गया है, तो सारे इक्विपमेंट को आपको नोट कर देना है। आप नोट कर देंगे तो आपको ये जो 8-10 पेज का ड्राइंग है समझने में आसानी होगा। तो मैंने कुछ नोट्स बनाए हैं दोस्तों, देखिए इनकमर ब्रेकर आपका ड्राइंग में जो मेंशन हुआ है, हमारा ड्राइंग में क्यू वन मेंशन हुआ है तो मैंने क्यू वन लिख दिया। डीजी इनकमर ब्रेकर को क्यू फोर लाइन पीटी यहाँ पे है और incomer breaker line PT DG incomer breaker के लिए है, bus PT for common bus है, अंडर वोल्टेज रिले है, तो यहाँ पे दो अंडर वोल्टेज रिले इस्तेमाल किया गया है फॉर इनकमर के लिए, और दो under voltage relay DG incomer के लिए यूज किया गया है, और टाइमर यूज किया गया है इनकमर अंडर वोल्टेज के लिए, टाइमर यूज किया गया है डीजी अंडर वोल्टेज के लिए जो कि डी फोर डी थ्री है, टाइमर यूज किया गया है बॉस अंडर वोल्टेज के लिए, टाइमर यूज किया गया है सोर्स पैरेलल के लिए, सिंक्रोनस चेक करने के लिए रिले यूज किया गया है, लॉकआउट रिले, और उसका देखिए साइड में नंबर भी मैंने लिख दिया है, लॉकआउट रिले इनकमर वन के लिए के एटीन, लॉकआउट रिले डीजी के लिए K forty eight, trip circuit healthy push button for incomer one है, उसका नंबर है S fourteen, T N C switch S twelve, incomer one off, उसका जो कॉन्टैक्टर है K fifteen, incomer one healthy, उसका जो कॉन्टैक्टर है K sixteen, trip circuit healthy push button DG breaker के लिए है, उसका नंबर है एस फोर्टी फोर। तो आप इसी तरह से आप भी नोट कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे बहुत सारा नंबर है जो कि सिमिलर दिखाई दे रहा है, जैसा कि एस ट्वेल्व एस फोर्टी फोर, तो ड्राइंग में आपको एस ट्वेल्व मान लीजिए लिखा हुआ होगा। तो आपको समझने के लिए अगर आप अलग से नोट कर देंगे तो आप आसानी से ड्राइंग को स्टडी कर सकते हैं। आशा करता हूं दोस्तों आज का वीडियो देखने के बाद आपको काफ़ी कुछ नॉलेज मिला होगा। तो वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। देखते रहिए इंडस्ट्रियल इलेक्ट्रिकल चैनल BOL BULBUL। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।